कब्जा करना और किसी देश की सीमा का उल्लंघन करना पाकिस्तान की पुरानी आदत का हिस्सा है। पाकिस्तान न सिर्फ भारत के हिस्से पर अवैध कब्जा करके बैठा हुआ है, बल्कि उसने ऐसा Afghanistan के साथ भी किया है। पाकिस्तान और Afghanistan में durand line को लेकर विवाद काफी पुराना है। Taliban भी durand line को पाकिस्तान और Afghanistan के बीच आधिकारिक सीमा की मान्यता नहीं देता। पिछले साल अगस्त में Afghanistan पर Taliban के कब्जे के बाद कई बार durand line को लेकर खूब बवाल देखने को मिला। अब सोशल मीडिया पर एक वीडियो तेजी से शेयर किया जा रहा है। इस वीडियो में Taliban लड़ाकों को durand line पर बने पाकिस्तान के सीमा पिलर को तोड़ते हुए देखा जा सकता है। लड़ाकों ने दावा किया कि पाकिस्तान ने इस सीमा पिलर को Afghanistan की जमीन पर बनाया। हालांकि इस बात की पुष्टि नहीं हो सकी है कि वीडियो कब और कहां कैसे बना। वीडियो में हथियारों से लैस कई लड़ाकों को देखा जा सकता है। ये लड़ाके खुद को इस्लामिक अमीरात के सैनिक बता रहे हैं। ये लड़ाके एक पिलर को चारों तरफ से घेर कर खड़े हैं, जिसे एक व्यक्ति हथौड़े की मदद से तोड़ता दिखाई दे रहा है। लड़ाकों ने दावा किया कि ये पिलर पाकिस्तान ने Afghanistan में बनाया है। पिलर पर पाकिस्तान दो हज़ार इक्कीस भी लिखा हुआ है। वीडियो शूट करने वाले शख्स का दावा है कि इस पिलर के जरिए पाकिस्तान क्षेत्र में एकमात्र जल स्रोत को जब्त करने की कोशिश कर रहा है। ये वीडियो स्थानीय मीडिया टोलो न्यूज द्वारा भी दिखाया गया था। इस वीडियो के viral होने के दो दिन पहले ही Taliban सरकार में कार्यवाहक रक्षा मंत्री मुल्ला याकूब मुजाहिद ने durand line का दौरा किया था। इसके साथ ही लड़ाकों की भारी भरकम फौज भी उनके साथ मौजूद थी। मुल्ला याकूब ने इस दौरान पाकिस्तान सीमा पर मौजूद सुरक्षा हालात की जानकारी ली और Taliban लड़ाकों को भी संबोधित किया। Taliban रक्षा मंत्री के पाकिस्तान सीमा पर सुरक्षा व्यवस्था का जायजा लेने के दोनों देशों के बीच बढ़ते तनाव से जोड़कर भी देखा गया। चंद दिनों पहले ही Taliban ने पाकिस्तान के साथ वखान गलियारे पर एक समझौते पर पहुंचने की अफवाहों का भी खंडन किया था। वखान गलियारा Afghanistan को कश्मीर के साथ जोड़ता है। हालांकि पी ओ के पर पाकिस्तान के कब्जे के कारण भारत का Afghanistan से सीधा जमीनी संपर्क नहीं है। वखान कॉरिडोर के उत्तर में तजाकिस्तान, दक्षिण में पाकिस्तान और पूर्व में चीन है। पाकिस्तान और चीन इस गलियारे पर अपना अधिकार जमाना चाहते हैं, लेकिन Taliban इसके लिए राजी नहीं है। Taliban ने Afghan सीमा पर पाकिस्तान की बाड़बंदी पर कड़ा ऐतराज जताते हुए जंग की धमकी पिछले साल ही दे दी थी। Taliban शुरू से ही pakistan Afghanistan के बीच की सीमा यानी durand line को नहीं मानता है। उसका दावा है कि Afghanistan का इलाका आज भी सीमा के काफी आगे तक है। ये इकलौता ऐसा मुद्दा है जिस पर Afghanistan की पूर्व नागरिक सरकार और Taliban एकमत है। ब्यूरो रिपोर्ट, bharat tak.